राकेश जी, अभी कल की बात है, कल 16 जुलाई था, लखनऊ में एक भोजपुरी यानी कि Filmfare Femina Bhojpuri icon award का आयोजन किया गया था, जिसमें भोजपुरी के तमाम सितारे उपस्थित थे। आप वहां आखिर क्या वजह थी कि नहीं पहुंच पाए?
नहीं, मैं सबसे पहले तो जो उस अवार्ड के जितने भी कार्यकर्तागण हैं उनको हम बधाई देते हैं, और जो इस अवार्ड को सफल बनाने में मेहनत की है पूरी टीम को मेरी बधाई। और दिल से सॉरी मधुवेंद्र राय भैया आपसे कि मैं थोड़ा पारिवारिक कुछ उलझनों के कारण मैं नहीं जा पाया, क्योंकि फैमिलियर मैटर अभी कुछ फैमिली में बहुत सारी चीज़ों को क्रिएट कर रहा हूँ, संभालने में थोड़ा लगा हूँ तो। लेकिन बहुत अच्छा, सबको ढेर सारी बधाई इतने अच्छे अवार्ड के लिए।
सोशल मीडिया पर एक ही चीज़ का चर्चा है 2 दिन से, कल से और आज देखा जाए तो वहाँ पर भोजपुरी सुपरस्टार, पावर स्टार कहे जाते हैं Khesari Lal Yadav और ट्रेंडिंग स्टार आपके Pawan Singh, दो लोगों की सिर्फ चर्चा है कि दोनों भाई जो विवाद में रहते थे, अभी दोनों भाई ने गले मिलाया, दोनों को चुम्मा चुम्मा लिया एक दूसरे ने। इस पे आपके कोई प्रतिक्रिया देना चाहेंगे?
देखिए, अवार्ड समारोह तो नाम है, लेकिन मेरे हिसाब से देखिए तो मैं इसको <laughs> मिलन समारोह मानता हूँ, और ये बहुत अच्छा हुआ। मिलन समारोह जो है वो मतलब इसको लगभग लगभग हम मस्ती में भी अगर बोले तो ये एक तरह से चारों तरफ चर्चा ये मिलन समारोह का ही है, जिस हिसाब से आप बता रहे हैं, क्योंकि और इसका बहुत अच्छा इम्पैक्ट जाएगा BhojpuriCinema के लिए, भोजपुरी ऑडियंस के लिए, Bhojpuri इंडस्ट्रीज के लिए, और भोजपुरी के उन करोड़ों दर्शकों के लिए अच्छा इम्पैक्ट जाएगा कि कम से कम आपस में हम एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, एक दूसरे के साथ अच्छे से अपना बिहेवियर रखें। और ये होना भी ज़रूरी था। और स्पेशल thanks to बड़े भैया Ravi Kishan जी, माननीय सांसद गोरखपुर, आज उनका जन्मदिन भी है, तो उनको जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। और बस इसी तरह मनोज भैया, मनोज तिवारी जी, Ravi Kishan भैया, दिनेश लाल भैया, जो भी हमारे सीनियर है, आप लोग बीच बीच में इसी तरह गाइडेंस करते रहिए। और भोजपुरी के माहौल को बहुत अच्छे लेवल पे लाना ज़रूरी है। और हम सब जितने भी हमारे कलाकार बंधु हैं, हम सबको बस इतना ही पता होना चाहिए कि हम एक कलाकार हैं और हमें सिर्फ अपने कलाकारी पे, अपने गायकी पे, अपने वीडियो पे, अपने सिंगिंग पे, इस सब पे ध्यान देना चाहिए और मज़ा आता है।
इस अवार्ड समारोह से राकेश मिश्रा कितना खुश हैं?
मैं मिलन समारोह से बहुत खुश हूँ।
हाँ,
<laughs> मेरा मानना है कि अवार्ड शो तो है ही समाज के लिए, लेकिन इस मिलन समारोह पे जो खेला हुआ है ना, ये मिलन समारोह मस्त है।
अभी उड़ते उड़ते सूचना मिली, आज 17 जुलाई है, कि पवन जी इसलिए अभी मिले हैं खेसारी जी से कि अगले 2024 में चुनाव है और वो आरा से चुनाव लड़ने की तैयारी में कर रहे हैं और आप वहीं के रहने वाले, आप भी चुनाव लड़ते हैं तो अपने वोट बैंक बना रहे हैं, इस पर आपको कोई राय?
देखिए क्या है कि इस पे अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलूँ तो ये सब लाइन अपनी अपनी सोच है, लेकिन ये कहावत भी है कि नेता और अभिनेता ये कभी अलग नहीं होते हैं। पक्ष विपक्ष एक दुनिया है, वो चलते रहता है, और नेता और अभिनेता का कब मिलन हो जाए, कब कहाँ कौन सा <laughs> बम फूट जाए, तो ये सब एक सामाजिक लॉजिकल है, एक सामाजिक प्रथा है। और इसी तरह का कभी मिठास, कभी खटास, कभी उस बात के लिए, उस बात के लिए। लेकिन मैं विशेषतः जितना समझ रहा हूँ कि ये जो मिलन समारोह है, जो दो भाइयों का मिलन है, या जितने भी भोजपुरी के भाई हैं, जो सारे लोग खुश हैं, हम सब लोग खुश हैं, तो ये एक अपना प्यार है और इसको किसी चीज़ से जोड़ना अच्छी बात नहीं है। अभी
जैसे कि Bihar में नीतीश कुमार बीजेपी के साथ छोड़ करके लालू जी के साथ मिला लिए, और महाराष्ट्र की हम बात करें तो यहाँ तीन सरकार मिला के गवर्नमेंट चला रही है, कौन पक्ष में है कौन विपक्ष में नहीं मालूम चल रहा। उसी तरह Bhojpuri इंडस्ट्री में पता नहीं चलता है कि जैसे लड़ाई होती रहती थी कौन पक्ष में कौन विपक्ष में, दोनों फिर साथ आ गए। तो आपको क्या लगता है ये लंबी दूरी तक चलेगी दोस्ती दोनों की?
देखिए <clears throat> ये क्या होगी, वो दोनों लोग हम लोगों से सीनियर हैं और उनका माइंड में उस बिचखोपड़ा में क्या बैठा है वो नीचे वालों के बस की बात नहीं है समझना। तो इसलिए इसको आप जो भी नाम दें, बट अच्छी बात यह है कि आप इसको मिलन समारोह, दृढ़ मिलन समारोह मानिए और दुआ कीजिए कि ये बनी रहे और शायद बनी भी रहेगी, क्योंकि मुझे लगता है कि अब इन लोगों को क्या कमी है, दोनों लोगों को तो कोई कमी है नहीं। आप लाइफ में क्या चाहते हैं? आपका सबसे बड़ा नाम हो, आपके पास सबसे ज़्यादा पैसा हो, घर हो, गाड़ी हो, और दोनों लोग आज अपने अपने लेवल में भाई पूरे इंडस्ट्री को लीड कर रहे हैं। तो अब ऐसा कोई प्रतिस्पर्धा रह नहीं गया दोनों लोग के बीच में। हाँ, काम है तो कंपटीशन रहेगा और कंपटीशन में तो सभी लगे हैं, 1 से लेकर 10 तक लगे हैं। तो अब ये क्या है कि अब आने वाला टाइम बताएगा, खास करके हमारे जो जितने भी माननीय दर्शक बंधु हैं, जो भोजपुरी भाषा को चारों तरफ से देख रहे हैं, सुन रहे हैं, दिन रात इंटरव्यू से लेके गीत संगीत से लेके हर चीज़ों को वो लोग भाई ज़्यादा जज करते हैं, तो वो लोग बताएंगे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है।
आप भी हमेशा विवादित रहते हैं कुछ गानों को लेके कि गाना चोरी करके आप गाते हैं। खेसारी जी भी हमेशा विवादित में रहते हैं, पवन जी भी रहते हैं, तो ऐसा क्या वजह होता है कि हमेशा आप लोग एक दूसरे गाना को चोरी करके गाते रहते हैं?
नहीं, यहाँ पे एक छोटा सा आपका वो मिस हो गया, क्योंकि हम गाने के चोरी को लेकर विवाद में नहीं रहते हैं, हम थोड़ा स्पष्टवादी बात करने में विवाद में रहते हैं। और मुझे लगता है कि इंसान को, हर इंसान की अपनी अपनी एक रूटीन होती है लाइफ जीने की और बोलने की या रहने की। तो फैक्ट होना भी लाइफ में बहुत ज़रूरी है, बल्कि ये इसमें कोई डाउट नहीं है कि आज का जो दौर है इस टाइम में बहुत फैक्टिबल रहना उचित नहीं है, क्योंकि वो आपको फ़ायदा से ज़्यादा घाटा करेगा। लेकिन फिर भी फैक्ट रहने से एक बात ज़रूर होता है कि आपका अंतरात्मा आपके साथ हमेशा बोल्डली रहता है कि चलो भाई, हमने कभी भी किसी भी बात पे गलत कुछ नहीं बोला है, हमने एक बात रखी है या बात को रखा है। तो ये पर्सनल एक लाइफ जीने का तरीका है, इसको चीज़ों से नहीं जोड़ना चाहिए। वो
भैया दो ही बात होता है, या तो पक्ष में रखिए या विपक्ष में रहिए, आप किधर रहना चाहते हैं?
मेरा निष्पक्ष में ध्यान है, सिंपल सा बात है।
अच्छा,
जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है। हाँ,
सिर्फ कैमरे के सामने?
नहीं, ऑफ कैमरा ऑन कैमरा दोनों, यही मेरा लाइफ रूटीन है जीने का, तभी तो थोड़ा सा समस्या में हो जाता है।
तो राकेश मिश्रा जी कब दोनों को बधाई देने पहुंच रहे हैं?
हमको बधाई देने पहुंचना थोड़े है, पूरा पूरा Bhojpuri इंडस्ट्री के साथ हम भी झंडा लेके बधाई दे दिए हैं।
हाँ,
सब लोग झंडा लेके घूम रहे, केहू गमछी लहरा होता, केहू लुंगी लहरा होता, केहू गर्दा उड़ौले बा। तो जिस तरह से सभी लोग बधाई दिए, हम भी बधाई तन मन धन से दे दिए।
दोस्ती के लिए दो लाइन कुछ, दोस्ती के लिए दो लाइन कुछ।
हाँ, दो लाइन बस इतना ही है कि बात भले अनेक हो, बात भले अनेक हो, लेकिन मित्रता और दिल दोनों एक हो।
वाह वाह, क्या बात है। जाते जाते अपने पूरे समाज को क्या कहना चाहेंगे?
मेरा पूरे Bhojpuriya Samaj को ढेर सारा प्रणाम, और आप सब अपना आशीर्वाद प्यार जिस तरह पूरे भोजपुरी के इंडस्ट्री पे बनाए हुए हैं, इस छोटे से अपने भाई पे, अपने घर के लड़के राकेश मिश्रा भी बनाए रखिएगा। और I hope कि राकेश मिश्रा ऑफिशियल पे मेरा आए हुए नए कांवर गीत जरूर सुनिएगा और अपना कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you.